Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
देखिए, अजमेर में रविवार को कोरोना पॉजिटिव के 11 नए मामले सामने आए हैं, जिसमें ये तमाम जो मामले हैं ये आ, सारे मामले मुस्लिम मोची मोहल्ले से जुड़े हुए हैं। और इसके बाद अजमेर के अंदर कुल जो संक्रमित मरीजों की संख्या है वो 130 हो गई है। और जानकारी के अनुसार मुस्लिम मोची मोहल्ले में लगातार मामले सामने आने के बाद गत दिनों 20 लोगों को संदिग्ध माना गया था और इन तमाम लोगों को सिविल लाइन स्थित जो ख्वाजा मॉडल स्कूल है उसमें क्वारंटाइन किया गया था और इसमें से 10 लोग पॉजिटिव पाए गए। वहीं इन्हीं आंकड़ों में से एक नाला बाजार का रहने वाला युवक भी संक्रमित मिला है, जिसमें पॉजिटिव पाए गए 11 लोगों में से 10 की जो पहली रिपोर्ट थी वो नेगेटिव आई थी और इसके बाद शक के आधार पर एक बार फिर आ, इनके सैंपल लिए गए थे, जिसमें सभी आ, जो आ, ये कोरोना के मरीज हैं वो संक्रमित पाए गए हैं, उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं अगर नाला बाजार से जो एक युवक आया उसकी अगर हम बात करें तो इस युवक का पहले से जो पॉजिटिव परिवार के चार लोगों से संपर्क में आना बताया जा रहा है और इसके बाद अजमेर में अब आंकड़ा एक सौ जो तेईस है उसमें सौ पॉजिटिव अकेले जो मरीज़ हैं वो मुस्लिम मोची मोहल्ले इलाके से हो गए हैं। यानी कि मुस्लिम मोची मोहल्ला जो इलाका है वो इस वक्त अजमेर का हॉटस्पॉट इलाका बना हुआ है। यहाँ पर जिस तेज़ी से संख्या आ रही है वो चिकित्सा विभाग के लिए बहुत चिंता की बात है और इसको लेकर चिकित्सा विभाग अब अपनी नई रणनीति के ऊपर काम कर रहा है। आपको बता दें कि मुस्लिम मोची मोहल्ला जो क्षेत्र है वो उसमें महज मात्र छः दिन के अंदर 100 पॉजिटिव केस सामने आ चुके हैं और इसी ने चिकित्सा विभाग को हरकत में लाकर खड़ा कर दिया है। ये इलाका जयपुर के रामगंज के बाद प्रदेश का, पूरे राजस्थान का सबसे बड़ा हॉटस्पॉट इलाका बन गया है। मामला दरगाह क्षेत्र से जुड़ा हुआ है और इसी के चलते जो प्रदेश के साथ साथ जो केंद्र सरकार है उनकी निगाहें भी यहीं पर टिकी हुई है। उदयपुर मेडिकल कॉलेज ने 12 संदिग्ध की जो रिपोर्ट है वो शनिवार देर शाम जारी की थी और ये तमाम जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट नेगेटिव आ गई थी। और एक सबसे जो महत्वपूर्ण बात है कि दरगाह बाजार, नाला बाजार, मुस्लिम मोची मोहल्ला, लाखन कोटड़ी, नया बाजार, कड़क्का चौक, ये तमाम जो सटे हुए इलाके हैं जो हॉटस्पॉट के रूप में सामने आ रहे हैं, यहाँ पर अब तक जितने भी केसेस मिले हैं पॉजिटिव के, इनमें किसी के अंदर भी कोरोना के लक्षण नज़र नहीं आ रहे हैं। और इसी कारण स्क्रीनिंग के दौरान जो चिकित्सकों की टीम जा रही है उनको कोई खास जानकारी हाथ नहीं लग रही है, क्योंकि लोग उस तरीके से सहयोग नहीं कर रहे हैं जिस तरीके से लोगों को करना चाहिए। लोग खुलकर बता नहीं रहे हैं। अगर किसी को खांसी की दिक्कत, जुकाम की, गले में खराश की दिक्कत है तो लोग एक डर के कारण उस चीज, उस बात को चिकित्सा विभाग की टीम को बता नहीं रहे हैं और इसके कारण चिकित्सा विभाग की जो टीम है उसको जो स्क्रीनिंग करने के लिए टीम जा रही है उसको बड़ी दिक्कत, दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। और इसीलिए अब विभाग भीलवाड़ा की तर्ज पर यहाँ पर हर एक व्यक्ति की सैंपलिंग लेकर जांच करवाने की योजना है उसके ऊपर काम कर रहा है। और सभी मेडिकल कॉलेजों में नई पीसीआर मशीन आने के बाद ये कार्य बहुत जल्दी शुरू हो जाएगा। और उम्मीद यह है कि मेडिकल जो मेडिकल टीम की, चिकित्सा विभाग की जो नई रणनीति है, जिसमें इस इलाके की सभी लोगों की सैंपलिंग लेकर जांच करवाई जाए, उसको कहीं ना कहीं एक बड़ी सफलता तब मिल सकती है अगर इस इलाके से तमाम लोगों की सैंपलिंग हो जाए और उसके बाद जांच रिपोर्ट सामने आ जाए। क्योंकि जैसा हम लगातार कह रहे हैं कि ये जो लोग हैं इस इलाके से जिन लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, इनमें किसी प्रकार के सिम्टम्स नहीं है और ये चिकित्सा विभाग के लिए बहुत बड़ी चुनौती बना हुआ है। और इसी इसकी जो रणनीति तैयार कर रही है टीम, उसी के तहत मुस्लिम मोची मोहल्ले से जो यहाँ के डेंजर चिकित्सा विभाग ने इसको डेंजर जोन माना है और इसके लिए यहाँ का एक नक्शा तैयार करवा लिया गया है। और इस नक्शे के अंदर यहाँ की जो तीन किलोमीटर की परिधि है, जिसमें यहाँ पर आने वाली तमाम होटलें, गेस्ट हाउस, गलियाँ, मुख्य रास्ते, मोहल्ले, उन तमाम जगहों की जानकारी उस नक्शे के अंदर दी गई है और उसके हिसाब से मैपिंग कर कर बाकायदा चिकित्सा विभाग ने इसका जो नक्शा है वो ड्राफ्ट किया है और उसको लेकर अब तैयारी शुरू कर दी है और उसके बाद जो सैंपलिंग का काम है वो तेज़ी से शुरू हो जाएगा। हम बता दें कि मुस्लिम मोची मोहल्ला जो क्षेत्र है वो यहाँ पर पहला जो पॉजिटिव केस है वो 20 अप्रैल को मिला था और उसी दिन तीन संदिग्ध लोगों के सैंपल लेकर उदयपुर मेडिकल कॉलेज भेजे गए थे, जिसमें से पाँच दिन का समय हो गया है, लेकिन अभी तक वहाँ से सभी की रिपोर्ट नहीं आ सकी है। अभी ढाई सौ संदिग्ध लोगों की रिपोर्ट का इंतज़ार और है, यानी कि रिपोर्ट अभी आना बाकी है और रिपोर्ट जब धीरे धीरे आएगी तो उसके बाद आ, आ, हो सकता है कि आंकड़ा बढ़े भी और हो सकता है कि रिपोर्ट अगर तमाम नेगेटिव आए तो आंकड़ा थम भी सकता है। लेकिन चिकित्सा विभाग ने साफ कर दिया है कि जिस तरीके से मुस्लिम मोची इलाके से आ, मोची मोहल्ला जो इलाका है, इस इलाके से जिस तरीके से केसेस सामने आए हैं, उन तमाम केसेस को ध्यान में रखते हुए नई रणनीति पर उन्होंने काम करना शुरू कर दिया है और तमाम लोगों के यहाँ पर सैंपलिंग का काम शुरू होगा और उसके बाद जांच धीरे धीरे आएगी और उसके बाद ये तय हो पाएगा कि इस इलाके के अंदर कितने लोगों के अंदर कोरोना के कोरोना वायरस पहुँचा है, कितनों में नहीं पहुँचा है। क्योंकि चुनौती बिल्कुल स्पष्ट है, क्योंकि लोगों के लोगों में कोरोना के लक्षण आ नहीं रहे हैं सामने और लगातार कितना वक्त इसमें और जाए और ख़त्म किया जा सकता है उसको लेकर संशय बना हुआ है कि टोटल जो सैंपलिंग लेने का काम है उसमें कितना वक्त लगेगा। लेकिन चिकित्सा विभाग ने रणनीति तैयार कर ली है और उस पर काम बहुत जल्द शुरू हो जाएगा।